हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत करता हूं अपने इस चैनल L P M S classes में। तो दोस्तों, आज का जो हमारा टॉपिक है नौकरशाही। तो आज जो हम देखने वाले हैं, पढ़ने वाले हैं, वो है नौकरशाही का अर्थ, नौकरशाही का परिभाषा, नौकरशाही का प्रकार और नौकरशाही की विशेषताएं देखेंगे। तो आइए स्टार्ट करते हैं। पहले देखते हैं नौकरशाही का अर्थ क्या होता है। तो नौकरशाही या अधिकारी तंत्र का अर्थ उस व्यवस्था से लगाए जाते हैं जिनका पूर्ण रूपेण नियंत्रण उच्च पदाधिकारियों के हाथ में हो और वे इतने स्वेच्छाचारी हो जाएं कि उन्हें नागरिकों की निंदा करते समय भी शंका और संकोच नहीं होता। नौकरशाही एक व्यंग्यात्मक शब्द जो शब्द है जो भ्रष्ट प्रशासन के लिए प्रयुक्त किया जाता है। नौकरशाही की परिभाषा आर आर्नल्ड के अनुसार नौकरशाही का मतलब है अफसरों द्वारा शासन। पिफरन के शब्दों में अधिकारी तंत्र व्यक्तियों और कार्यों का ऐसा व्यवस्थित संगठन है जो सामूहिक प्रयास के द्वारा निश्चित लक्ष्य की सहज प्राप्ति कर सकता है। जॉर्ज बर्नार्ड शॉ के अनुसार सत्ता के उपासक उच्च पदाधिकारियों की सामंतशाही का दूसरा नाम ही अधिकारी राज्य है। जॉर्ज ए बी के अनुसार नौकरशाही का विकृत अर्थ काम में धपना, मनमानी, अपव्यय तथा हस्तक्षेप माना जाने लगा है। नौकरशाही के प्रकार देखते हैं। एफ एम मार्क्स ने नौकरशाही के चार रूप की चर्चा की है, चार प्रकार की चर्चा की है। पहली, अभिभावक नौकरशाही। इस धारणा को मानने वाले वे लोग हैं जो यह मानकर चलते हैं कि राष्ट्र के नागरिकों का यदि कोई कल्याण कर सकता है तो वह ही एक कर सकता है। दूसरे लोगों के हाथों में सत्ता जाने का अर्थ हो, होगा देश का अहित। ऐसी नौकरशाही के विरुद्ध यदि जनता कुछ कहती है तो इनका कहना है कि जन जनती अग, जनता अज्ञानी है तथा जो उसे अपने भूले भले बुरे की समझ नहीं है, यह समझ केवल उनके पास है। ऐसी नौकरशाही भ्रष्ट एवं अकुशल तो नहीं होती पर जनता के प्रति उत्तरदायी भी नहीं होती। दो में दूसरा प्रकार क्या है? जातीय नौकरशाही। इस प्रकार के नौकरशाही में उच्च वर्ग के लोगों को ही प्रधानता दी जाती है। यह नौकरशाही उन लोगों के वर्गीय संबंधों से पैदा होती है जो नियंत्रण के मुख्य स्थानों पर रहते हैं।
इसमें पहले से ही जो नौकरशाही से संबंधित होते हैं वे अपनी संतानों या नज़दीकी लोगों को नए सदस्यों के रूप में दीक्षित करते हैं। तीसरा प्रकार है संरक्षक नौकरशाही। नौकरशाही का वह स्वरूप जहां भर्ती, योग्यता तथा प्रतिभा के स्थान पर राजनीतिक दल या सरकार में पहुंच के कारण होती हो, इस पद्धति को लूट प्रथा भी कह सकते हैं। संयुक्त राज्य अमेरिका में अभी हजारों पद राष्ट्रपति अपने कृपा पात्रों तथा राजनैतिक समर्थकों को प्रदान करता है। चौथा, गुणात्मक नौकरशाही। चौथा प्रकार कौन सा है? गुणात्मक नौकरशाही। इस प्रणाली में चयन का आधार प्रतियोगिता के आधार पर खुली परीक्षा होती है। यहाँ चयन में प्रतिभा तथा योग्यता को प्राथमिकता दी जाती है। आजकल अधिकांश देशों में यही प्रणाली अपनाई जाने लगी है। इस प्रणाली में कर्मचारी या लोक सेवकों किसी के प्रति दबाव हुआ न न रहकर सरकार के प्रति उत्तरदायी होता है तथा जन कल्याण में रुचि ले सकता है। जैसे कि दोस्तों हमारे हिंदुस्तान में यही प्रणाली चलती है। जैसे आपने देखा भी होगा, किसी आईएएस, पुलिस, किसी भी चीज़ की अधिकारी अगर बनना चाहते हो नौकरशाही, तो उनके लिए उनको एक एग्ज़ाम होता है upsc, जैसे आईएएस के लिए, तो एग्ज़ाम को पास करना ही पड़ता है, ठीक है, तभी वो नौकरशाही में जाते हैं। आइए आगे देखते हैं नौकरशाही की विशेषताएं कौन कौन सी है, या इसको बोलते हैं नौकरशाही की लक्षण को देखते हैं। नौकरशाही की विशेषता इस प्रकार है। पहली विशेषता क्या है? कार्य का स्वरूप, स्व स्वरूप। पूर्ण विकसित कार्यालयों में कामकाज पूरा करने हेतु कर्मचारी एवं अधिकारियों को ज्यादा कार्य करना पड़ता है, इसलिए निश्चित समय के बाद भी कर्मचारी कार्य करते हैं। कर्तव्य परायणता दिखाने और बड़े अधिकारियों को खुश करने का यह सरल तरीका है जो पदोन्नति के लिए भी काम आता है, पद उन्नति के लिए भी काम आता है। दूसरा क्या था परिभाषा? अनुशासन। इस प्रणाली में अनुशासनबद्धता पाई जाती है। तीसरा, पद सोपान पर आधारित संगठन या पद्धति पर सोपान पर भी आधारित होती है। इनमें आदेश ऊपर से नीचे की ओर तथा उत्तरदायित्व नीचे से ऊपर की ओर चलता है। क्या कह रहा है? आदेश ऊपर से नीचे की ओर, मतलब जो बड़ा अधिकारी है वो जो कहेगा वही नीचे वाले सारे अधिकारी करेंगे, मगर जो उत्तरदायित्व होता है वो छोटे अधिकारी की होती है। छोटी अधिकारी की उत्तरदायित्व होता है, उससे नहीं तो ऊपर वाले, ऐसे बढ़ते चलता है उत्तरदायित्व, ठीक है।
चौथा देखते हैं कार्यालय का प्रबंध। कार्यालयों का प्रबंध सामान्य नियमों के अनुसार होता है जो विस्तृत या स्थिर होते हैं। इन नियमों को सीखा जा सकता है। इन नियमों को विशिष्ट तकनीकी शिक्षक शिक्षण द्वारा प्राप्त कर सकते हैं। पांचवें, भर्ती प्रणाली। नौकरशाही में अधिकारियों तथा कर्मचारियों की भर्ती प्रतियोगियों, परीक्षाओं तथा साक्षात्कार के द्वारा होती है। छठे, नियमों की महानता। इस प्रणाली में अधिकारियों तथा कर्मचारियों के कार्यों का निर्धारण एवं संचालन अव्यक्तित नियमों द्वारा होता है। यह नियम लगभग अस्थायी होते हैं तथा इनका निरंतर पालन करने की एक व्यवस्था होती है। साथ में कार्यक्षेत्र विभाजन। नौकरशाही में अधिकारियों को और कर्मचारियों के कार्यक्षेत्र को निश्चित ढंग से बांट देने का सिद्धांत निहित होता है। कार्य विभाजन कानून अथवा प्रशासकीय नियमों के आधार पर किया जाता है। नियमानुसार आवश्यक कार्यकलाप राजकीय कर्तव्यों के रूप में बांटे जाते हैं। एक अधिकारी की सत्ता परिसीमित होती है। सिर्फ उन्हीं व्यक्तियों को नौकर रखा जाता है जो संबंधित कार्य करने की योग्यता रखते हैं। कर्तव्यों के लिए नियमित एवं निरंतर पालन करने की उचित व्यवस्था होती है। आठ में सत्ता का हस्तांतरण। नौकरशाही के अंतर्गत कर्मचारियों, अधिकारियों तथा उनकी सत्ता का हस्तांतरण पाया जाता है। पद के अनुसार सत्ता का विभाजन होता है। निम्न श्रेणी में कर्मचारियों के कार्यों की देखभाल उच्च श्रेणी के कर्मचारी करते हैं। निम्न पदाधिकारियों के फैसले के खिलाफ उच्च पदाधिकारियों के पास अपील हो सकती है। नौ में दस्तावेज का लिखित होना। नौकरशाही के अंतर्गत दस्तावेजों का कार्य लिखित दस्तावेज तथा फाइलों के माध्यम से होता है। इन्हें सुरक्षित रखने की व्यवस्था भी होती है। इन्हें सुरक्षित रखने हेतु क्लर्क अथवा फाइल कीपर होते हैं। विभिन्न विषय की अलग अलग फाइल बनती है, है। दस में विशेषज्ञों की आवश्यकता। आधुनिक नौकरशाही के अंतर्गत दफ्तरों का कार्य जटिल तथा विशेष विशेषित होती है। अतः कार्य को करने हेतु विशिष्ट प्रशिक्षण की आवश्यकता होती है। ग्यारह में शक्ति अर्जित करना उनका लक्ष्य। नौकरशाही का सर्वोच्च लक्ष्य शक्ति प्राप्त करना होता है तथा इन शक्ति को बनाए रखना, इसमें वृद्धि करना इनका लक्ष्य लक्ष्य रहता है। इस तरह से शक्ति की राजनीति के पुजारी हो जाते हैं। बारह में राजनीतिक तटस्थता। नौकरशाही की एक महत्वपूर्ण विशेषता राजनीतिक से दूर रहना है। ये लोग दल बदली में भाग नहीं लेते। किसी भी दल की सरकार बने, उनका कार्य तो सरकार की नीति का क्रियान्वयन होता है। देखिए दोस्तों, चाहे बीजेपी की सरकार हो या कांग्रेस की हो या किसी भी अन्य पार्टी का हो, ये जो नौकरशाह होते हैं ये सिंपल होते हैं, मतलब ये अपना सरकार की जो नीति है उनको काम पे काम करते हैं। कोई सरकार रहे इनको उनसे कोई मतलब नहीं है। तेरह में देखते हैं पदों के एकाधिकार का अभाव। नौकरशाही में किसी भी एक व्यक्ति का एकाधिकार नहीं होता, ठीक है। ये नौकरशाही जो है उसमें किसी का एकाधिकार नहीं होता। भाई आपके अंदर योग्यता है तो आप एग्जाम दीजिए, आप आईएएस बन जाइए, ठीक है। संगठन की आवश्यकता अनुसार अधिकारियों का हस्तांतरण होता रहता है, जिसको आप कहते हैं ना ट्रांसफर हो गया है आज यहाँ से वहाँ, है ना, तो इसको हस्तांतरण कहते हैं। नियमों का पालन करने पर पदोन्नति तथा पालन न करने पर पदावनति की संभावनाएं रहती है। देखिए आप अगर एक जिले का डीएम है, अगर आप अच्छा काम करते हैं तो आपको आगे पदोन्नति कर दिया जाता है, है? अगर आप गलत काम करते हैं तो आपको बर्खास्त कर दिया जाता है ना। इनकी वजह से भी पदों पर किसी का एकाधिकार न, नहीं रहता। चौदहवां देखते हैं दोस्तों लास्ट, सत्ता का आधार राज्य व शासन के कानून द्वारा होता है। नौकरशाही जो भी कार्य करती है उसको करने का अधिकार इसे शासन से प्राप्त होता है। जब कोई व्यक्ति किसी अधिकारी के कार्य में बाधा डालता है तो यह माना जाता है कि उसने कानून को अपने हाथ में लिया तथा उसका उल्लंघन किया है। यह सरकारी कर्मचारी के लिए कवच का काम करता है। दोस्तों मानिए कि एक व्यक्ति है, एक एसडीएम है और आपने अवैध कार्य मतलब अवैध तरीके से घर बना रखा है, वो घर को गिराने आता है, तो आप अगर उसको रोकते हैं तो आप क्या कर रहे हैं, आप गैर, आप क्या कर रहे हैं, गैर कानूनी काम कर रहे हैं, अवरोध कर रहे हैं। क्यों? क्योंकि वो लोक सेवक है, नौकरशाह है, उसका काम है ये करना। क्लियर? और वो जो व्यक्ति जो कर रहा है वो किसके आदेश पर कर रहा है? सरकार के आदेश पर। ठीक है, क्लियर? तो आपको ये समझ में आया होगा दोस्तों नौकरशाही। आशा करता हूँ कि आपको समझ में आया होगा। दोस्तों किसी भी प्रकार का कोई दिक्कत हो तो कमेंट कर सकते हैं हमारे इस वीडियो के नीचे। और दोस्तों हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे जिससे कि आने वाला वीडियो सबसे पहले आपके पास पहुंचे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।